तू परवीन डोग जन्दि है और रुपने के तो दिल लगावी जन्दि है हेलो गाइस कैसे हूँ आप सब खोप करती हूँ आप सबी अपने घरों में बहुत अच्छे होंगे तो मैं हूँ आपकी चहेती बिंदास परवीन मलेक तो मैं हिसार पहुथ चुकी हूँ एक हफते का मेरा तूर था गई तो मैं दो दिन के लिए थी पर फिर लिए मुझे एक हफता लग चुगा है तो जितना खर्चा आया है वह भी आपके अप साथ शेयर करउंगी और मैं कहां कहां गई वो भी मैं आपको शियर करूँगी तो अब मैं जा रही हूँ मार्केट कुछ काम करने के लिए कुछ खटे मीटे एहसास भी रहे इस ट्रिप में कुछ रिष्टों की दूरियां थी वो भी सोर समझ कर मतलब उनको भी ठीक करना पड़ा तो कुछ टाइम से मम्मी के साथ कोई प्रॉब्लम चल रही थी तो थोड़ा दिक्कत थी तो मम्मी को लेकर भी प्रिशान थे हम तो पानीपत पहुचे जब चाच्ची के घर पहुचे सुनीता मैं घूम मैं हम तो घूमते भीते वैसे ही पह करती हूं लोगों के साथ जितना के मैं निभाब भी पाऊं ऐसा तो नहीं हो सकता ना भी तुम दोस्ती कर लेते हो दोस्ती तो तुम भी ना जाओ तो फिर वो चीजे ठीक नहीं जाती है तो मेरा जर बहनों तक ही उटना बैटना है परिवार तक मैंने बहुत सीमित कर दिय क्योंकि परिवार में कुछ लोग ऐसे होते हैं जो के बतो का बतंगड बना देते हैं और क्या करते हैं दूरियां होती है उनको और दूर कर देते हैं तो कुछ टाइम से फैमिली में प्रॉब्लम चल रही थी बट भगवान की किरपा है कि सब ठीक हो चुका है अब तो जैस ही हम बिचपड़ी गाओं में गए और फिर एक चाची और थी वहीं पर फतेफुरी चौक पे रहते हैं पानीपत में उनको भी मिलने गई मैं उनको मिली इस बार मोनिका बोली कि भी सबको मिल के जाना है तो चाचीयों को मिले हैं भी तो बहुत रिष्ते हैं बहुत बड़ चाटी के घर आय तो पता चला के मम्मी ने ओपरेशन करवाया है औंखों कर चाटी को मम्मी बिता देना तो हम आजा saràएं तो मम्मी ने सोचा बहुत ही तो आखों में ज़्या दिक्कत हो गी तो कैया रहेकर की डॉक्टर्स ने जवाब दे दिया तो फिर चलो भगवान की किरपा है कि सब कुछ ठीक हो गया है ओपरेशन भी ठीक टाक हो गया है तो पसीना नहीं आना चाहिए आखों में तो मम्मी को फिर भाई ने जैसे एसी तो पूरे घर में ही लगे हुए है तो ब्रदर ने भी अभी नया घर बनाया है बहुत बढ़िया घर बनाया है बहुत अच्छी कोलोनी में लिया है तो मैं नाम तो भूल गी उस कोलोनी का बहुत बढ़िया जो पानीपत की सबसे बड़ी कोलोनी है ना जो सबसे महंगी जहां पर जगय है पता नहीं क्या नाम था मैं नाम भी आपको सोच के बता दूगी वहाँ पर ब्रदर ने जो है घर लिया है नया बनाया है प्लोट लिया था तो फिर उस पे उपर अच्छे से मतलब काफी पैसा लगाया है नियर बाउट चार से पांच करोड रुपे लगाए है तो मैं तो घर किसी बात को लेकर कुछ प्रॉब्लम थी तो बस फिर कोई बात नहीं बहन भाईयों में सब चलता रहता है दीरे दीरे सब सौट आउट हो जाता है बस किसी समझदार इंसान की जुरूरत होती है अब कई परिवार वाले तो होते हैं तुम ये कर लो मानिका सुनित्ता परव अपनी बेहनों को जो है नहीं देख सकती किसी भी तकलीफ में तो मैंने आपको पहले भी बोला था कि मेरा दिमाग खरा हो जाता है अगर मेरी सिस्टर के साथ कोई कुछ गलत करे तो और मैं सारे परिवार को देख रही थी सारे परिवार को कोई भी हो मैं नाम नहीं लेना एगनों हना चाहती किसी का क्यूंकि दाद का भी है नान का भी सबी है उसकी अंदर बाहर के भी है ॉडोस दो अडोस को अञूं करतं। मैं आपना फ्राइते हैं वर सब्य così सम्भार को जाता है तक में का सब्थय llevar आना जाना इनी में ही होता है, तो बस प्रमात्मा की कृपा से सब कुछ ठीक हो गया है, फिर भाई को मैंने फोन करा, दिपू, संदीब चोपडा, पानीपत में सबसे फेमस है, आपने नाम सुना होगा, नहीं सुना है, तो आज सुन लो, तो फिर ब्रदर को मैंने फोन किया, कि मैं आई हुई हूँ, तो दिपू बोला कि नहीं आप आजाओ, कोई दिक्कत नहीं है, और मतलब भाई ने ऐसा हाथ रखा, हलाके भाई मोनिका और सुनीता सबसे छोटा है, और भाई ले गया, हमें फिर इजज़त से ले गया, आशू मेरी भावी है, उन्होंने भी मेरी बहुत इज़त करी, मतलब ठीक है, हो जाती है, कई बार बात को वही मैंने आपको बताया ना, भी बात को बतंगड बनाने वाले बहुत हो जाते हैं, तो होपकोली मेरी भावी भी बहुत अच्छी है, सारी बातों को हमने जब समझाया एक दूसरे को, जब हम घर गए, बात चीत करी, तो सब कुछ ठीक हो गया, मतलब बात का जब गए, तो हम पाइप थे, पाइप थे, हलो, मामी जी ये चत्या है कि पली इंदे बी और भुआ है, नी जैनल, भुनी दिनी विल लुपमा कर ईEMA मांस जरो है हाम में पराती लोपमा ममी नल गाल करवाना एककरी ममी नल गाल करवाना जो ममी नल गाल कर वह उखाना के सिल करत आए ममने कीफास दम्हेए términ कि उसके लिट्टेम कर आया, कमके में ईसक्आ में होस्पुचल का बादन हादन दिया निथा कीफ detail गुद संदे पयुदा टकि आपकर्देशिंगा शबर हिढे कंवेत्न कर द Cum नि इसक्तार की एक इनमने की शोर्देशिय। अगिसें conjunto इंया होजबगर नीचित जब आप्राइट पीमन्यून और पीमनी अप्रेशन पाले इस बना में दूस्प्रेशे करें आपमने पूस्पोटल तामनाई जब दूस्पोटल टेल्ट करोड़ी करने थी कर दोड़ी कर लिया कि एक प्रियुक्षज कर दोड़ी दोड़ी कोर। आलो हम लोगे यह वार्व को समय घ्रिक जार लिए फिल्लीक है करने करनेशना देक्छाव एक जार्व नार लोगोर सेचेशन जार्व मजिए हन्रेक्छ नार्वकत जार्वी हम पासव緊 पुरिक करने संदाथ हं विए प्रत्ले मैं लेख इस अफैसे वीजेशन जवेशना है जीवा, नाम बताने को, नाम बता पिर अपना, भोल किता भी तो वाज आईगी, तो मैं पहुंच क्यों भाई के गर, अधिक्पु मुझे लेने आ गया था, तो ये है मेरी पतीजी, जिसका नाम है जीवा, और प्यार से हम बुलाते हैं, इसको परी, जीवी का नाम है, और तो शर्मा रही थी व्लॉग में आने के लिए, तो ये चाची और ये मम्मी है, तो मिलने के लिए दिपु भी आगया, दिपु अपना ओफी छोड़ कर मिलने आया, अपनी बहनों से, तो भाई भाई से मैं मिल चुकी हूँ, हर चीज सौट आउट हो गई है, छोटी छोटी बाते थी, वही बात है, कुछ हम समझे, कुछ भाई को समझाया, हो सकता है, हमारे से भी कोई गलती हो गई हो, तो हमने भी सौरी बोला, सब को बोला, भाई भी बोली, मतलब ठीक है, चलो रिष्टे ठीक करने थे, किसी ना किसी को जुपना ही था, तो बस परिवार जो है, छोटा सा परिवार है, हम तीन बहने हैं, और एक हमारा भाई है, भाई हम सब से छोटा है, तो सब कुछ भगवा प्रमात्मा की किरपा से सब ठीक हो गया है, मम्मी भी बहुत खुछ तो अब मैं आशु और दीपु को इन्वाइट करूँगी हिसार में, कि आओ और बच्चो को भी लाओ, और जैसे भी रहेगा, तो आज है यग्या की फ्लाइट, यग्या आने वाला है कुछ घंटों में, तो यग्या से भी मिलवाऊंगी आपको, और साथ में, तो आज का मैं यही एंड करती हूँ, तो जिसने मेरा ये चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्दी सब्सक्राइब कर दो, और बेल आइकन का बटन तबाना बिलकुल मत भूलना, ताके जल्दी से नोटिफिकेशन आपके पास आ जाए, और आप को मेंट जरूर करना, कि आपको मेर ब्लॉग कैसे लगते हैं?